हेलो फ्रेंड्स हमारे बिलिंग सॉफ्टवर में स्टाफ का मेनेजमेंट HR मोड्यूल से कर सकते हैं इसमें स्टाफ प्रोफाइल पे क्लिक करें यहां से स्टाफ की कम्प्रीट डिटेल्स लाइक डिपार्टमेंट, डेजिगनेशन, स्टाफ आईडी, डेट ओव जॉइन यह होगा और डेट और टाइम, करेंट डेट टाइम लेगा, नेक्स्ट आपको डिपार्टमेंट एंटर करना है, डेजिगनेशन, सपोज एक कैशेर के एंटरी कर रहे है, स्टाफ आईडी, डेट आफ जॉइन, स्टाफ नीम, फादर नीम, जिंडर, ब्लोड ग्रूप, कर दो नीम, फ कर दो द सक्टाफ된 बीकष।, छिल्यूद एंट मिर स्टाफिण तॉक्ष्ट लिए पलकाथ जाज़करव में, ठाफ छुएसर एंट्र।, अट्रूब सेंटते हैं, स्टाफ़ा द्राफन लोग्षि अट्राँ, ट्र अटूब औरी अट्रय साफ रफेज़क झाल झाल मोबाल नम्बर अल्टरनेट मोबाल नम्बर इमेल आईडी अगर कोई फोटो है तो यहां से फोटो अपलोड कर सकते हैं मैरिटल स्टेटेस पैमिली डिटेल्स सारी डिटेल्स वन बाई वन यहां पर हम एंटर कर सकते हैं कोई एक्सपिरियंस है यह में फाइव यह जॉब डिटेल्स और लडी उनकी जॉब के आ रही है लेंग्विजस नौन आधार नंबर बैंक अकाउंट नंबर कोई रिमार्क यह सारी एंटरी फिल करके सिंप्ली हमें सेव कर देना है इस तरीके से कोई भी स्टाफ की खंप्लीट डिटेल्स आपको एंट्र करनी है जो-भी एंट्रीं हमेंma की हमें वह लास्ट OR देखनी है तो इसमें अगर कोई चीज चेंज करनी है तो उससे चेंज करके अपधेट कर सकते हैं यह an extra entry और और je next entry उसके पहले की last entries one by one आप यहां से सारी डिटेल्स चेक कर सकते हैं next point है staff list जो भी staff की entry हमने कर रखी है उनकी details अगर देखने हैं तो department wise देख सकते हैं like sales department की list generate करिये और यह सारी list आ जाएगी otherwise at a time आप complete staff list ऐसे generate कर सकते हैं इसमें किसी particular staff की details को अगर view करना है तो simply view करिए उसके complete details आ जाएंगी अगर उसमें कोई update या delete करना है तो आप यहां से कर सकते हैं next जो भी details है complete इनको आप excel फाइल पे लेके print कर सकते हैं यह सारे details को excel में import कर सकते हैं यह सारे options दिए गया है HR module में thank you यह सारे बाएंगी और दूप यह इनको दोंगर आप जाएंगी ओटना हैं